हेलो फ्रेंड, मैं रुपेश आप सभी का इस यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताऊंगा जो बार बार SSC रेलवे व्यापम में यह प्रश्न पूछा जा रहा है। यह पिछले वर्ष का क्वेश्चन है और इसी तरह का जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है उसे रेगुलर यूट्यूब पर डेली कराऊंगा, तो आप घर बैठे तैयारी करें, कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। तो मेरा यूट्यूब चैनल का नाम है maths education by Rupesh sir. अगर इसी तरह का वीडियो देखना चाहते हो तो जल्दी ही सब्सक्राइब करें व लाइक शेयर भी कर सकते हैं। क्वेश्चन चलिए
क्वेश्चन
क्वेश्चन क्या
देखते हैं अगला क्वेश्चन।
कहता है,
रजत अपने कार्यालय से सीधे कैंटीन के लिए 12 मीटर चलता है, फिर बाएं मुड़कर 2 मीटर चलता है, फिर वह बाएं मुड़कर 12 मीटर चलता है। वह अपने कार्यालय से कितनी दूरी पर है, यह प्रश्न पूछा गया है। तो चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए, आप लोग बहुत कुछ सीख के जाने वाले हैं। देखिए, रजत अपने कार्यालय से सीधे कैंटीन के लिए 12 मीटर चलता है, मतलब वो पूछ रहा है कि सीधा जा रहा है, है ना। तो हम कोई भी दिशा ले सकते हैं, चाहे दाएं ले सकते हैं, बाएं ले सकते हैं, ऊपर ले सकते हैं या नीचे ले सकते हैं। चलिए हम कोई एक दिशा ले लेते हैं, चलिए ऊपर ले लेते हैं, है ना। तो ऊपर की तरफ चलते हैं तो ये 12 मीटर चलिए, फिर उसके बाद बाएं मुड़कर 2 मीटर चलते हैं, ठीक है। फिर वह बाएं मुड़कर सीधे 12 नीचे की ओर आता है। वह अपने कार्यालय से कितनी दूरी पर है, तो चलिए देखते हैं कि कितनी दूरी पर है। ये सबसे पहले 12 मीटर ऊपर लिए, फिर बाएं मुड़कर 2 मीटर चला, फिर नीचे की ओर बारह बाएं मुड़कर 12 मीटर चलता है। तो वह पूछा गया है कि कार्यालय से कितनी दूरी पर है, तो कितनी दूरी पर है, यहाँ से और यहाँ से ले लेते हैं, तो इसकी दूरी 2 मीटर हो जाएगी। तो इसका आंसर कौन सा वाला आ जाएगा, इसका आंसर ये सबसे नीचे में दिया गया है 2 वाला, तो ये वाला आंसर हो जाएगा।
चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है।
अगला क्वेश्चन है, यदि eight four one equal to three है, six three three equal five है तथा four two five equal seven हो तो two one seven equal to क्या होगा। तो चलिए सॉल्व करते हैं क्या होगा। देखो eight four one equal to three दिया है तो उसको कैसे सॉल्व करते हैं, देखिए 8 और 4 दिया गया है तो 4 और 8 को क्या करेंगे हम, डिवीजन कर देंगे, मतलब डिवाइडेड कर देंगे। 4 से उसको डिवाइड करेंगे तो इसको क्या आ जाएगा, 2 आ जाएगा, और 2 को ये तीसरा वाला 1 दिया गया है उसको मल्टीप्लाई कर देंगे, तो उसको 2 और 1 को मल्टीप्लाई करेंगे तो 3 आ जाएगा, है ना। तो उसी प्रकार सेकंड वाला को देखते हैं, six three three equal to five दिया गया है तो क्या करेंगे, 6 और 3 का डिवाइडेड कर देंगे और उसके बाद जो कितना आएगा 3 और 6 को डिवाइड करेंगे तो 2 आ जाएगा, और 2 को 3 से प्लस कर देंगे तो क्या आ जाएगा, 5 आ जाएगा। उसी प्रकार four two five equal to seven दिया गया है तो इसको कैसे करेंगे, फिर फोर और टू को क्या करेंगे, डिवाइडेड कर देंगे तो उसका टू आ जाएगा, और टू को फाइव से प्लस कर देंगे, मतलब उसको प्लस कर देंगे तो उसको सेवन आ जाएगा। और लास्ट वाला क्या दिया गया है, टू वन और seven equal to question mark दिया गया है। तो चलिए इसे सॉल्व करते हैं। टू और वन का डिवाइडेड करेंगे तो वन से करेंगे टू ही रहेगा, और टू और सेवन को प्लस कर देंगे तो इसका क्या आ जाएगा, नाइन आ जाएगा। तो कौन सा वाला ऑप्शन दिख रहा है, डी वाला ऑप्शन दिख रहा है, तो इसका आंसर डी आ जाएगा, नाइन। क्वेश्चन कहता है यदि आज रविवार है तो आज के बाद उनसठवां दिन कौन सा दिन होगा, तो कौन सा दिन होगा ये चलिए इसे सॉल्व करते हैं।
अगला
यह क्वेश्चन कैलेंडर से पूछा गया है, कैलेंडर वाला क्वेश्चन है। देखिए बोल रहा है आज के बाद उनसठवां दिन कौन सा दिन होगा। देखिए मतलब महीना में कितना, मतलब ये साप्ताहिक वाला होता है ना, तो सात इसको डिवाइड करेंगे। तो आज रविवार है तो ये आज के बाद मतलब उनसठवां दिन, तो उन उनसठ को सात से डिवाइड करेंगे तो कितना जाएगा, सात अट्ठे छप्पन, कितना बचे, तीन शेष बच रहा है। और आज कितना है, रविवार है, आज का दिन रविवार है, तो तीन शेष है, तो तीन दिन उसको जोड़ दो। आज के बाद बोला गया है तो रविवार में तीन जोड़ोगे तो क्या आ जाएगा, रविवार का सोमवार, मंगलवार और बुधवार। तो इसका आंसर कौन सा में दिख रहा है, कौन सा में मैच कर रहा है, ये तीसरा वाला बुधवार दिख रहा है, ये ऑप्शन आ जाएगा।
चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन।
ये क्वेश्चन देखो लुप्त वाला संख्या बार बार पूछा जाता है। क्या दिया गया है, एक मतलब वृत्त में दिया गया है नौ, तेरह और बाईस दिया गया है, उसके बाद क्वेश्चन मार्क दे दिया है। तो कैसे सॉल्व करेंगे इसको, चलिए देखते हैं। नौ और तेरह में कितने का अंतर है, नौ और तेरह में कितने का अंतर है, चार का अंतर है, तो यहाँ चार लिख लेते हैं। उसके बाद तेरह और बाईस में कितने का अंतर है उसको देखते हैं। तेरह और बाईस में कितने का अंतर है, नौ का अंतर है, तो इसका यहाँ पर नौ आ जाएगा। उसके बाद बाईस और इसके बाद अगला में कौन सा किसका अंतर है ये देखेंगे।
सबसे पहले देखेंगे।
इसको देखो नौ और तेरह में कितना अंतर आया था, चार का अंतर आया था, तो चार किसका वर्ग है, दो का वर्ग है। उसी प्रकार तेरह और बाईस में कितना अंतर आया था, नौ का अंतर आया था, तो ये किसका वर्ग है, तीन का वर्ग है। उसी प्रकार बाईस में क्या जोड़े कि ये संख्या जो ऑब्जेक्टिव में दिए गए है वो आ जाए, तो उसमें सोलह जोड़ते हैं, बाईस में सोलह जोड़ेंगे तो इसका ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, अड़तीसवा वाला हो जाएगा, मतलब ऑप्शन अड़तीस नंबर आ जाएगा, है ना। तो ये सोलह किसका वर्ग है, चार का वर्ग है, तो चार चौक सोलह, तो इसका आंसर कौन सा आ जाएगा, अड़तीस, तो आंसर बी हो जाएगा। दोस्तों अगर यह वीडियो आप लोग को अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट ज़रूर करिए दोस्तों। अगर इसी तरह का वीडियो देखना चाहते हो तो इस वीडियो को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मैं डेली अपडेट कराता रहूँगा, डेली इसी टाइप का क्वेश्चन पूछ रहा है उसको मैं डेली इस वीडियो में कराऊंगा। तो चलिए दोस्तों, धन्यवाद।